नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं CTV INdianews. हम इस समय उपस्थित हैं जनपद lakhimpurkhiri विकासखंडबिजुआ ग्राम पंचायत राजगढ़। जैसा कि आपको बता दें कि यहाँ एक स्थान बना हुआ है जब वीर बाबा नगिनिया वीर बाबा के नाम से ये जाना जाता है। ये प्राचीन काल से ये स्थान बना हुआ है। लमसम ये तब से ये आज तक यहाँ पे लाइट की व्यवस्था देखी जाए तो यहाँ पे लाइट की व्यवस्था को लेकर यहाँ के जो पुजारी जी हैं उन्होंने कई बार आए आला अधिकारियों से कहा, लेकिन आज तक यहाँ पे लाइट की व्यवस्था नहीं हो पाई। मात्र यहाँ पे 50 मीटर की दूरी पे एक मोटर लगा हुआ है, वो काश्तकार के खेत में एक मोटर लगा हुआ है, वहाँ से लाइट जुड़वाने के लिए बाबा जी ने कई बार यहाँ पे आला अधिकारियों से कहा, लेकिन उसके बावजूद भी आज तक इस स्थान पर लाइट की व्यवस्था नहीं हो पाई है। और ना ही यहाँ पे देखने वाली ये स्थिति है कि आए दिन यहाँ पे अभी कुछ दिन पहले एक एसडीएम साहब को बाबा जी के द्वारा एक ज्ञापन सौंपा गया था, उसमें ये दर्शाया गया था कि हमारे जो स्थान के लिए एक लाइट की व्यवस्था करा दी जाए, लेकिन आज तक लाइट की व्यवस्था नहीं हो पाई है। और देखने वाली ये स्थिति है कि यहाँ पे आला अधिकारियों का कोई ध्यान ही नहीं रहा। तो वो हम आपको दृश्य दिखाने का करते हैं।
दिखाने का प्रयास प्रयास।
हमारे साथ यहाँ पे ग्रामीण हैं, आइए इनसे हम जानकारी लेने का प्रयास करते हैं कि इस मंदिर के लिए आज तक लाइट की व्यवस्था हुई है या नहीं हुई। पहले भैया नाम बताओ, कहाँ के रहने वाले?
रवि कुमार धनतरिया।
अच्छा ये बताओ, ये मंदिर पे लाइट आप देखे हैं कभी? लाइट की व्यवस्था है?
कभी नहीं देखे।
अच्छा अच्छा, तो आप देख सकते हैं ये आज का नहीं है, इस स्थान जो बना हुआ है ये प्राचीन काल का ये स्थान है और लमसम ये जो बने हुए इसको सौ साल के करीब में हो गए होंगे, लेकिन आज तक यहाँ पे लाइट की व्यवस्था नहीं हो पाई और आला अधिकारी के द्वारा यहाँ पे जो व्यवस्थाएं होनी चाहिए वो आज तक नहीं करवा पाए हैं।
हाँ जी।
तो हम वो दृश्य दिखाने का प्रयास करते हैं कि किस तरह से यहाँ पे जो बजरंगबली की जो प्रतिमा रखी है वो दिखाने का आपको प्रयास करते हैं कि खुले आसमान के नीचे वो प्रतिमा रख दी गई, लेकिन देखने वाली ये स्थिति है कि आला अधिकारियों का लगातार बड़े-बड़े दावे करते हैं कि हम ये करेंगे वो करेंगे, लेकिन ऐसा कुछ नहीं, क्योंकि यहाँ पे जो आपको दिखाने का हम प्रयास लगातार कर रहे हैं तो हम आपको अंदर दिखाने का प्रयास करते हैं जहाँ पे पुजारी जी जब अपना कीर्तन भजन करते हैं वो दृश्य आपको दिखाने का प्रयास करते हैं कि यहाँ पे जब जो डीजल की बनी हुई लैंप जो है उसको जलाकर किस तरह से इसी मंदिर के अंदर पुजारी जी अपनी पूजा करते हैं और इसी में कीर्तन भजन जो भी है वो करते हैं। लेकिन देखने वाली ये स्थिति है कि यहाँ पे आला अधिकारियों का ध्यान ही नहीं जाता, जिससे इस जो वीर बाबा स्थान है जहाँ पर नगिनिया वीर बाबा स्थान के नाम से ये जाना जाता है। और देखने वाली हम आपको और भी स्थिति दिखाने का प्रयास करते हैं कि यहाँ के जो पुजारी जी हैं वो हो सकता है कि अपने खाने के लिए या यहाँ पे लंप जलाने के लिए डीजल या अन्न मांगने गए हों, जिससे वो अन्न मांग के जब लाएंगे तो अपना यहाँ पे भोजन तैयार करेंगे, उसी को खाकर वो यहाँ पे रहते हैं।
तो ये वो दृश्य है जहाँ पे हम आपको दिखाने का प्रयास करते हैं और आपको जहाँ पे पुजारी जी रहते हैं वो दृश्य आपको दिखाने का प्रयास करते हैं कि ये पुजारी जी की जो कुटिया बनी हुई है, इसी के अंदर पुजारी जी अपना रात में समय यहाँ पे बिताते हैं और उसके बाद में पुनः सुबह उठ के इस मंदिर की साफ़ सफाई करते हैं। और लगातार हम आपको ये दिखाने का प्रयास करते हैं कि देखने वाली ये स्थिति है कि ये मात्र यहाँ से 50 मीटर की दूरी पे एक छोटा सा जंगल का टुकड़ा है, वो भी यहाँ पे है, लेकिन और 50 मीटर की दूरी पर यहाँ पे लाइट की व्यवस्था है, मोटर चल रहा है, काश्तकारों के खेतों तक लाइट आई हुई है और यहाँ पे एक मोटर भी लगाया गया जिससे यहाँ पे पानी की व्यवस्था भी की जाती है। लेकिन मात्र देखने वाली ये स्थिति, दो खंभे या तीन खंभे लगेंगे इस स्थान के लिए, लेकिन आज तक इस स्थान के लिए आला अधिकारी आते हैं, बड़े-बड़े दावे करते हैं और स्थान के लिए लाइट की कोई व्यवस्था नहीं हो पाती है। और लगातार ये बताया जाता है, जब बाबा जी कहीं ना कहीं जाते हैं, कोई अधिकारी से मिलते हैं, जब कहते हैं कि लाइट की व्यवस्था मंदिर पे करवा दी जाए, लेकिन तब बाबा जी से ये कहा जो वीडियो होते हैं उनके द्वारा जब मंदिरों पे लाइट का निर्माण उनके अगर जो हक में होता तो हो सकता है, हो जाता, लेकिन ये तो कार्य विद्युत विभाग वालों का है।
ब्लॉक के जाता है कि आप
विद्युत विभाग के आला अधिकारी चाहें तो इस स्थान के लिए लाइट की व्यवस्था करा सकते हैं, लेकिन ऐसा कुछ नहीं। और जब एसडीएम साहब को अभी ज्ञापन एक सौंपा गया था तो एसडीएम साहब ने कहा था कि आप जाइए ब्लॉक में बीडीओ साहब को ये ज्ञापन दीजिए और उनसे कहिए कि मंदिर के लिए लाइट की व्यवस्था की जाए। लेकिन यहाँ पे देखने वाली ये स्थिति है कि जब बीडीओ साहब, जो ब्लॉक के बीडीओ साहब हैं, उनके द्वारा अगर ये कहा जाए कि हम इस विभाग से नहीं रहते हैं और ये विभाग हमारे अंडर में नहीं आता है और हम लाइट की व्यवस्था कैसे क्या करा पाएंगे, तो लाइट की व्यवस्था मेन मकसद है कि विद्युत विभाग। लेकिन विद्युत विभाग के अधिकारियों से जब कहा जाता है बाबा जी के द्वारा, तो विद्युत विभाग के अधिकारी ये कहते हैं कि लाइट की व्यवस्था करा दी जाएगी, लेकिन आज तक कोई लाइट की व्यवस्था नहीं हुई है। तो आइए वो हम आपको बाबा जी जो आ रहे हैं अपनी कुटिया के पास में, वो हम दृश्य आपको दिखाएंगे कि किस तरह से बाबा जी यहाँ पे, उनसे भी हम जानकारी लेने का प्रयास करेंगे कि बाबा जी यहाँ पे जो स्थान से गए थे तो गए कहाँ और क्या समस्याएं थी जो यहाँ स्थान से वो गए हुए थे। और लगातार वो हम दृश्य आपको दिखाने का प्रयास कर रहे हैं कि ये प्राचीन काल से जो इस स्थान को लेकर ये, ये चर्चित स्थान रहा है, नगिनिया वीर बाबा स्थान, ये आज से नहीं, ये प्राचीन काल से ये स्थान रहा।
हिंदू धर्म में हिंदू।
लेकिन देखने वाली ये स्थिति है कि आए दिन यहाँ पे कई ऐसे बाबा यहाँ पे पुजारी आए और यहाँ पे पूजा अर्चना की, उसके बाद में यहाँ से चले गए। और देखने वाली ये स्थिति रही कि आज तक यहाँ पे कई बाबा आए और पुजारी आए, लेकिन जब लाइट की व्यवस्था जब प्रशासन से की गई मांग मांगी गई, तब प्रशासन के द्वारा मिला तो मिला क्या, कुछ नहीं मिला। और यहाँ पे देखने वाली ये स्थिति है कि बाबा जी आप देख पा रहे होंगे कि हो सकता है कोई काम से गए होंगे तो वो आ चुके हैं और इनसे भी हम जानकारी लेने का प्रयास करेंगे कि जो एसडीएम साहब को ज्ञापन सौंपा गया था उसमें एसडीएम साहब ने क्या कहा था और क्या बताया गया इस लाइट को लेकर। लेकिन देखने वाली ये स्थिति है तो आप देख पा रहे होंगे कि बाबा जी जो इसी कुटिया के अंदर जब अपना जीवन यापन कई महीनों से यहाँ पर रह रहे हैं और इसी जब यहाँ पर रात्रि के समय जब अंधेरा होता है, जब रात्रि होती है जब, तब ये बाबा जी कैसे क्या यहाँ पे जीवन अपना गुजारते हैं और उसी के बारे में हम इनसे जानकारी लेने का प्रयास करेंगे। जय सीताराम बाबा जी। आइए हम अभी बाबा जी से जानकारी लेने का प्रयास करते हैं। जी बाबा जी स्थान से गए थे तो कहाँ गए थे और क्या करने गए थे, तो बाबा जी पहले नाम बताइएगा।
रामदास है भैया, हम गए है मांगे खाने के लिए, पेट के लिए जीवक।
अच्छा, कुछ मिला है आपको कि नहीं?
हाँ, आज तो मिला नहीं कुछ है, कुछ नहीं मिला।
अच्छा, आज नहीं मिला, फिर क्या खाएंगे आप?
अब खाए का है, ऐसे पौड़ी रही बस सवेरे देखा जाई।
अच्छा अच्छा अच्छा, यहाँ पे लाइट के लिए आपने एसडीएम साहब को ज्ञापन सौंपा था, उसमें क्या बताया गया था?
हम्म। भैया कुछ नहीं भैया, लाइट आज तक ना अंधेरे में रही तहन उमा उजेर मड़ैयो बनाई है, कहूँ उजेरो ही ना है, रात दिन हम तड़फी तहन का करी।
हम्म, अच्छा अच्छा।
मंदिरों बनाई उजेर है, कहाँ है?
हम्म हम्म।
हाँ
अच्छा, तो फिर आज आप भूखे सो जाएंगे।
ऐसे थोड़ी बा।
अच्छा अच्छा।
डब्बी जलाए काम कर पाई जाए तन तेल तो जला लेते, नहीं तो ऐसे
अच्छा, तो आज तेल भी नहीं मिला होगा।
तेले नहीं मिला।
अच्छा, तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो पुजारी जी रहते हैं उनका कहना है कि आज हम मांगने गए थे तो इनको आज मांगने में यहाँ पे भिक्षा भी नहीं मिली, जिससे ये आज अपना यहाँ पे चूल्हा जलाएं और भोजन करें।
हम्म।
और देखने वाली ये स्थिति है अपने मंदिर के लिए, जो मंदिर में जब पूजा वूजा करते हैं तो उसके लिए ये तेल भी नहीं इनको आज मिला है। तो यहाँ पे जब पूजा अर्चना जब करेंगे तो आज अंधेरे में ये बैठ के करेंगे, क्योंकि इनके पास देख ना ही मोबाइल है और ना ही यहाँ पे एलईडी की कोई व्यवस्था है और ना ही यहाँ पे सौर ऊर्जा की कोई व्यवस्था है, जिससे ये उसी को जलाकर अपना यहाँ पे पूजा अर्चना करें मंदिर के अंदर। लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। यहाँ पे प्रशासन की माने तो यहाँ पे प्रशासन के द्वारा अगर जो थोड़ी बहुत व्यवस्थाएं करा दी जाएं तो हो सकता है यहाँ पे जो बाबा जी हैं इनका जीवन धार हो जाए और वो जो इनका यहाँ पे जीवन अच्छे से यापन हो सके। लेकिन ऐसा कुछ नहीं, तो ये इसी कुटिया के अंदर रहते हैं जहाँ पे रात्रि या दिन में भी अंधेरा इतना ज़्यादा रहता है। जब दिन में इतना अंधेरा है तो रात्रि में ये कैसे क्या यहाँ पे रहते होंगे। तो आइए हम वो दिखाने। तो आप देख सकते हैं कि इसी कुटिया में जब अभी दिन है, दिन में जब इतना अंधेरा लग रहा है तो रात्रि में का कितना अंधेरा यहाँ पे बीतता होगा और ये बाबा जी कैसे क्या यहाँ पे जीवन अपना गुजारते हैं। तो आप देख पा रहे होंगे कि मंदिर की रखवाली के लिए बाबा जी के द्वारा यहाँ पे किस तरह से साफ़ सफाई की जाती है और लगातार ये साफ़ सफाई बाबा जी प्रतिदिन करते हैं। लेकिन यहाँ पे देखने वाली ये स्थिति है कि आला अधिकारियों के द्वारा थोड़ी बहुत अगर जो इनको सुविधाएं दी जाएं जिससे इस मंदिर के लिए कुछ ना कुछ किया जाए और ये मंदिर लगातार यहाँ पे रोशनी से चमक उठे। और कुछ दिन पहले।